वैसे तुम्हारे एक्सेप्शन भी होते हैं।
Hello friends, binary tube Prayagraj में आप सभी का स्वागत है। मैं अनुपमा चौहान आज आप लोगों को एम एस Word में इंसर्ट मेन्यू के अगले ऑप्शन बताऊंगी जो कि हमारा टेक्स्ट बॉक्स है। ठीक है, टेक्स्ट बॉक्स के बारे में हमने पिछले वीडियो में हमने बता दिया था, लेकिन एक बार और हम उसे बताएंगे और उसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे उसके अनदर फीचर्स के साथ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हम जो पिछले वीडियो में हम जहाँ थे वहीं से हम यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। इसके लिए यहाँ से हम सबसे पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स, अपने पुराने ही पेज को एक बार ओपन कर लेंगे। यहाँ से गए, ये रहा ऑन the insert tab, ये देखिए, इसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं, ये आ गया। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस पेज में हमने कहाँ तक काम किया था। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स स्क्रीन पर। यहाँ पर फ्रेंड्स जो मैंने टेक्स्ट बॉक्स का यूज किया, टेक्स्ट बॉक्स की मदद से मैंने कितने अच्छे इफेक्ट यहाँ पे दिए हुए हैं, कितने अच्छे से इस ब्लॉक को यहाँ पे बीचों बीच पैराग्राफ के रखा है, कितने अट्रैक्टिव तरीके से यहाँ से जो है मैंने यहाँ पर इस टेक्स्ट बॉक्स का का यूज किया है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप लोग भी कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है जो है ये तो फ्रेंड्स मैंने ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स दिया था और ये तो बना बनाया हमारा जो है टेक्स्ट बॉक्स था जिसका हमने यूज किया है। अब फ्रेंड्स हमें करना क्या है कि अब हमें इसी के आगे बढ़ना है। मान लीजिए इनकेस अगर आपको इसी बॉक्स में, इसी टेक्स्ट बॉक्स में कुछ एडिटिंग करनी हो तो आप क्या करेंगे, इसी को वापस से क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं अपने मॉनिटर पे यहाँ पर फॉर्मेट मेन्यू, ठीक है, फॉर्मेट मेन्यू। अगर थोड़ा सा आपको ये क्लियर नहीं दिख रहा है, इसको मैं क्लियर कर देती हूँ। ये देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने इसे थोड़ा सा जूम कर दिया ताकि आप लोग को क्लियरली दिखाई दे सके। ये रहा आपका फॉर्मेट मेन्यू। फॉर्मेट मेन्यू पे आप इस तरह क्लिक कर देंगे और यहाँ से ये देख सकते हैं जो भी आपको इसमें एडिटिंग करनी हो, जो भी आप इसमें जो है नई चीजें ऐड करना चाहते हो, चाहे आप इसको इफेक्ट देना चाहते हैं, यहाँ से इस तरह से कलर ब्लॉक या फिर यहाँ से कोई अच्छा सा टेक्सचर, ग्रेडियंट, जो चाहे आप यहाँ से कलर फिल कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह से आप एक अच्छा सा खूबसूरत सा इफेक्ट यहाँ पे अपनी स्क्रीन पर दे सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिएगा यहाँ पर इनकेस अगर आपको मान लीजिए ये टाइल्स आपको कुछ इस तरह से चाहिए, इस तरह से चाहिए, तो ये देख सकते हैं स्क्रीन पर हमारे यहाँ पे चेंजेस होता जा रहा है। ठीक है, सो ये था फ्रेंड्स हमारा टेक्स्ट बॉक्स। तो अब हम आगे बढ़ेंगे। इसी के बाद स्क्रीन पर हम इस तरह कहीं भी कर्सर को क्लिक कर देंगे और हम जो है इंसर्ट मेन्यू के नेक्स्ट ऑप्शन का हम लोग यूज करेंगे। ये रहा हमारा इंसर्ट मेन्यू। ठीक है, इंसर्ट मेन्यू फ्रेंड्स हमारा टेक्स्ट बॉक्स हो गया था, बचा इसके बाद हमारा क्विक पार्ट्स। क्विक पार्ट्स में क्या होता है फ्रेंड्स, अगर इनकेस हमें कोई भी फील्ड, अगर एक्सटर्नल हमको फील्ड स्पेस अगर हमको प्रोवाइड करनी होती है तो उसके लिए हम यूज करते हैं। अब जैसे सपोज that देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे इस ऑप्शन को देख सकते हैं, देखिएगा ध्यान से यहाँ से
जो कि क्या होता है कि
ये देख सकते हैं क्विक पार्ट्स। यहाँ से इनकेस अगर मान लीजिए आपको डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी चाहिए तो डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी पे क्लिक जैसे ही आप करेंगे तो ये देखिए सारे आपको उसके ऑप्शंस आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इनकेस मान लीजिए अपने डॉक्यूमेंट आपको एब्स्ट्रैक्ट डालने हैं, ठीक है, या फिर ऑथर नेम डालना है, तो ऑथर नेम डालना क्लिक करिए और जहां भी आपका माउस होगा, जहां भी आपका कर्सर होगा, उस जगह पे आपका जो है स्पेस क्रिएट हो चुका होगा। ये देखिए, इसको हम थोड़ा सा जूम इन कर देते हैं। मान लीजिए यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, इसको हम फिर से ओपन कर सकते हैं यहाँ से। मान लीजिए जैसे कि हमारा कर्सर यहाँ पर है इस जगह पर, और यहाँ से हम लोग जो है क्विक पार्ट्स की मदद से ये देख सकते हैं, क्विक पार्ट की मदद से हम लोग को जो भी चाहिए यहाँ से ओपन कर सकते हैं। ये यहाँ से हमने जो है क्विक पार्ट यूज किया, डॉक्यूमेंट ऑथर, ये देख सकते हैं। जैसे ही हमने ऑथर का नाम पे क्लिक किया तो यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हमारे ये आपको जो है ऑथर यानी कि बाइनरी टेक करके ऑथर का नाम यहाँ पे स्क्रीन पर आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे इनकेस अगर मान लीजिए ऑथर का नाम आप चेंज करना चाहते हैं, बैक स्पेस के मदद से आप इस तरह से ये यहाँ पे आप जो है नाम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी आप डाल सकते हैं, दी कंप्यूटर, ठीक है। ये तो आप मैंने ऐसे ही कुछ भी नेम डाल दिया, नहीं नेम आप डाल सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए the binary take, ये देखिए इस तरह से हम यहाँ से ऑथर नेम वगैरह क्विक पार्ट की मदद से फ्रेंड्स इनकेस अगर मान लीजिए अपने इस टेक्स्ट एरिया पे आप जो है मान लीजिए अगर कोई भी आप एक्सटर्नल स्पेस प्रोवाइड करना चाहते हैं जहाँ पे कुछ स्पेशल आपको लिखना हो, कुछ अपना एडिट करना हो, ऐड करना हो अपने डॉक्यूमेंट में, जैसे कि ऑथर नेम हो गया, कोई एब्स्ट्रैक्ट हो गया या कोई छोटी बड़ी इंफॉर्मेशन हो गई, तो उसके लिए हम लोग ऐसे स्पेसेस का यूज करते हैं जो कि हमें क्विक क्विक पार्ट्स के मदद से हमें मिलता है, ठीक है। आते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन पे। तो ये था फ्रेंड्स हमारा क्विक पार्ट। अब यहाँ पे हम स्क्रीन पे हम इस तरह से कहीं भी क्लिक कर देंगे, ये देखिए। अब आते हैं अपने Word आर्ट से, और हाँ इससे पहले कि हम आगे बढ़े क्विक पार्ट्स में देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारे डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी है जिसमें हमारे ए टू जेड बहुत सारे ऑप्शन है। इसी तरह से हमारा फील्ड दिया और फील्ड में क्या करता है, फील्ड इंसर्ट कर देगा और वहां पे आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। Then building block organizer organizer आप किस तरह से अपने डॉक्यूमेंट्स को ब्लॉक वाइज आप उसे ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है। इस तरह के फीचर्स आपको जो है यहाँ पर इस ऑप्शन के थ्रू मिलेगा। आते हैं अपने Word आर्ट पे। Word आर्ट पे ये देखिए फ्रेंड्स, अपने किसी भी मान लीजिए टाइटल देना हो अपने टेक्स्ट को, अपने डॉक्यूमेंट को, या कुछ स्पेशल नेम या कुछ भी स्पेशल इंफॉर्मेशन आपको जो है अट्रैक्टिव फॉर्म में अगर आपको प्रोवाइड करना, तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं अपने Word आर्ट का। ठीक है, देख सकते हैं फ्रेंड्स ध्यान से, यहाँ पे Word आर्ट में बहुत सारे टाइप के सुंदर सुंदर अट्रैक्टिव यहाँ पे जो है पैटर्न्स मिलेंगे आपको। जैसे ये सिंपल Word आर्ट हो गया, ये आपका डार्क कलर में और थोड़ा सा जो है डायगोनल आपका Word आर्ट हो गया, ये प्लेन आपका Word आर्ट हो गया, ये येलो कलरफुल में हो गया, और इसी तरह से आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। अब इसको यूज कैसे करना है आइए देखते हैं। सबसे पहले करना क्या है, इसमें से आपको जो भी पसंद है अपने पसंदीदा यहाँ से Word आर्ट हमने चूज कर लिया। जैसे कि मान लीजिए हमने इसे चूज कर लिया, ठीक है, ये देखिए। अब यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं बाइनरी टेक्स्ट, ये फॉन्ट का स्टाइल यहाँ से हम अपने एरियल ब्लैक वाले जो ऑप्शन है यहाँ से एड फॉन्ट से यहाँ से जाकर हम चूज कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, और इसके बाद अगर इसकी साइज आप बढ़ाना चाहें तो इस तरह से आप जो है और साइज इसकी बढ़ा सकते हैं। थर्टी सिक्स है बाय डिफॉल्ट, हम फोर्टी करना चाहते हैं तो ये बोल्ड करना चाहते हैं तो बोल्ड पे क्लिक कर दीजिए, इटैलिक करना चाहते हैं थोड़ा इटैलिक कर दीजिए और इसके बाद ओके कर दीजिए। ये देखिए आपका स्क्रीन पर ये देख सकते हैं आपका ये आ चुका है। अब करना ये है फ्रेंड्स कि हमें इस हिस्से को थोड़ा सा और एडिटिंग करनी है। एडिटिंग करनी है तो ये देख सकते हैं ऑलरेडी हमारे सिलेक्टेड, मान लीजिए इनके साथ सिलेक्टेड नहीं है, सिलेक्ट कर लीजिए और वापस से जैसे ही देखिए जब तक सिलेक्टेड रहेगा हमारे स्क्रीन पर यहाँ पर आपको फॉर्मेट मेन्यू तुरंत इनेबल हो जाएगा और उसकी मदद से आप इसमें फॉर्मेटिंग यानी किसी भी तरह की एडिटिंग आप कर सकते हैं। इसे मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाती हूँ जिससे कि आप लोग को और क्लियरली हो। ये देखिए हमारी वो एडिटेड टेक्स्ट है जो कि यहाँ पे हम जो है Word आर्ट की मदद से ले आए, इसमें हमको एडिटिंग करनी है। तो करना क्या, सबसे पहले हमने इसको क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हम ऊपर चलेंगे अपने ऑप्शंस पे। ये देखिए ऑप्शन में हमारे ये देखिए फॉर्मेट मेन्यू हमारे ओपन हो चुका है। अब इसमें हमें इसका शेप अगर चेंज करना है, सपोज that friend हमें इसका शेप चेंज करना है, ये देखिए, तो और कोई फीचर चाहिए तो इसको बदलना चाहते हैं कन्वर्ट कर, यहाँ से नहीं करना है अगर आपको, तो ये देखिए शेप चेंजेस, इस टेक्स्ट को हम जो चाहें जैसा चाहें वैसा शेप हम दे सकते हैं। अगर मान लीजिए ये देखिए रिंग आउटसाइड, ठीक है, ये शेप हो गया। कलर यहाँ से थोड़ा सा हम डार्क कलर चूज कर लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए यहाँ से हम मोर फिल कलर पे गए और यहाँ से हमने ये एक्वा कलर चूज कर लिया, इसको ओके कर दिया, ठीक है।
ये देख सकते हैं। अब जो हमारा हमने जो Word आर्ट की मदद से जो हमने टेक्स्ट लिखा था उस टेक्स्ट को आप देख सकते हैं किस तरह से रिंग आउटसाइड के फॉर्म में ये कन्वर्ट हो चुका है। हमने क्या चूज किया था, हमने ये चूज किया था, लेकिन अब हमारे स्क्रीन पे क्या दिखाई दे रहा है, हमने जब इसे चेंज किया तो ये इस फॉर्म में आ रहा है, ठीक है। तो ये अंतर मिला हमें जो है अपने Word आर्ट के इसमें ट्रांसफॉर्मेशन में। इसमें अगर आप और भी एडिटिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। फॉर्मेट पे मेन्यू पे जाएंगे और यहाँ से जाके अगर आपको इसको इसी को अगर आपको शेडो इफेक्ट देना है, ये देखिए इस तरह से अगर आपको शेडो इफेक्ट देना है दे सकते हैं। और अगर इसे चेंज करना है, ये देखिए, और इसे रोटेट करना चाहते हैं और अट्रैक्टिव बनाना चाहते हैं देख सकते हैं। इस तरह से हम इस ऑप्शन की मदद से यहाँ से हम एडिटिंग कर सकते हैं। थ्री डी इफेक्ट देना चाहते हैं तो ये देखिए इसमें हमारे बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑप्शंस दिए हुए हैं, ये देख सकते हैं। और ये इसके बाद टेक्स्ट रैपिंग का यूज, फ्रेंड्स इससे पहले भी हम लोगों ने बहुत बार टेक्स्ट रैपिंग का यूज किया था, फिर से देख सकते हैं। मुझे ये क्या कहते हैं अपने टेक्स्ट के पीछे रखना है तो बिहाइंड the text ये मैंने कर दिया। और जब मैं इसको उठाऊंगी इस तरह से, यहाँ से मैं इसे जब ड्रैग करके लेके जाऊंगी, ये देखिए, ये देख सकते हैं। अब इस टेक्स्ट को मैंने यहाँ पे जो है ये जो Word आर्ट है इस टेक्स्ट के पीछे मैंने रख दिया है। कितना अच्छा ये वाटर मार्क वाला फीचर भी दे रहा है। कई बार होता है फ्रेंड्स हमको अलग अलग पेज में अलग अलग टाइप के वाटर मार्क का यूज करते कर, करना होता है, तो हम लोग इस फीचर का बहुत ही अच्छा सा यूज कर सकते हैं। Word आर्ट की मदद से हम लोग कुछ भी अच्छे से लिख सकते हैं और उसके बाद हम लोग जो टेक्स्ट रैप की मदद से उसको टेक्स्ट के पीछे भेज देंगे, ये एकदम हमें जो है वाटर मार्क वाला ही इफेक्ट ये देगा, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा फॉर्मेटिंग मेन्यू। इसे अगर आप रोटेट करना चाहें तो आप यहाँ से इसको रोटेट भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये ये, ठीक है। तो ये सारे हमारे ऑप्शंस थे। इसे अगर हम शेप चेंजर के मदद से अगर और हम बदलना चाहते हैं तो ये देखिए, ये देखिए, इसके बाद हम इसको जितना खींचेंगे ये उतना ही अच्छा इफेक्ट ये देता जाएगा। ये देखिए, देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है लग रहा है हमारे यहाँ पे पैटर्न पे, इस पैटर्न में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था हमारा जो है Word आर्ट। आइए अब नेक्स्ट फीचर का यूज करते हैं। बाहर इस तरह से कहीं क्लिक कर लेंगे।
अब नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है हमारा ड्रॉप कैप। ठीक है, अब ड्रॉप कैप का यूज कैसे करते हैं आइए देखते हैं। सबसे पहले मान लीजिए हमारा कर्सर जैसे यहाँ पर है, जैसे ही हमें जहाँ पे ड्रॉप कैप लगाना होता है वैसे ही कर्सर हमारा वहाँ स्क्रीन पर आ जाता है। फ्रेंड्स अगर मैं ड्रॉप कैप की बात करूँ तो फ्रेंड्स आप लोग अक्सर मैगजीन पढ़ते होगे या कोई भी अच्छी बुक पढ़ते होगे या न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आप लोग देखते हो कि उसमें किसी पैराग्राफ का एक लेटर जो होता है वो काफ़ी उसकी साइज जो होती है थोड़ी बड़ी होती है, और वो क्या करता है जैसे दो तीन पैराग्राफ दो तीन लाइन को अब जो है एक साथ वो कवर करता है। इस तरह का इफेक्ट देते हैं ताकि अपने डॉक्यूमेंट एरिया को यानी कि अपने टेक्स्ट को हम लोग और भी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल यानी कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हम लोग बना सकें। ठीक है, जिस जिससे कि अगर कोई उसे पढ़े या उसे देखे तो उसका इंटरेस्ट और बढ़ जाए। देखिए अब मेरा कर्सर मान लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पर है, मुझे ड्रॉप कैप लगानी है, यहाँ से जाऊंगी, यहाँ पे ऑप्शन देखिए दो तरह के ऑप्शन दिए हैं। एक तो ये, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स स्क्रीन पर, इसके लिए मैं इसको थोड़ा सा मैक्सिमाइज कर दे रही हूँ और मेरा कर्सर अब यहाँ पे है, ये देख सकते हैं ड्रॉप कैप, ये फीचर्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। क्लिक किया, यहाँ से मुझे अगर जो भी ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, अगर यहाँ से मैंने इसको ड्रॉप किया, इस ऑप्शन को अगर मैंने यहाँ से ड्रॉप किया तो जो हमारा जो टेक्स्ट है वो कुछ इस तरह से कवर करेगा। अगर मैंने इन मार्जिन किया तो हमारा जो पहला लेटर है वो इस तरह से एकदम अलग हो जाएगा, उसके बाद बाकी पैराग्राफ स्टार्ट होगा। तो फ्रेंड्स हमने इसको क्लिक कर दिया है, यहाँ से ये देखिए क्लिक किया, अब ये देखिए हमारा जो टेक्स्ट है ये काफी यहाँ तक कवर करा। इसको अगर हम और भी बड़ा करना चाहें तो ये देखिए ये और भी बड़ा हो सकता है। अगर आपको इसे बड़ा नहीं करना है तो इसे उसी साइज में रहने दीजिए। और इस तरह से बाहर मैं इसे कहीं क्लिक कर देती हूँ, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारे ये ड्रॉप कैप के पास ये टेक्स्ट इफेक्ट। मान लीजिए इसमें हमें दूसरा ऑप्शन यूज करना है, ये हमने ये वाला चूज कर लिया। इसके लिए हमारा पहले इस कर्सर को हमारा चूज करना जरूरी है, drop cap in margin option, इसको हमने चूज किया और ये देखिए हमारा ये जो है टेक्स्ट ये आ गया, फर्स्ट लेटर, उसका पूरा टेक्स्ट एरिया एकदम अलग हो गया। ठीक है, तो ये था हमारा टेक्स्ट इफेक्ट यानी कि ड्रॉप कैप की मदद से। चलिए इसमें हम एक चीज और आपको बताते हैं, ये जो ड्रॉप कैप है फ्रेंड्स, अगर आप इसे चाहें तो कस्टमाइज भी कर सकते हैं। फैसिलिटी तो आपको यही दोनों मिलेगी ड्रॉप कैप लगाने की, इसमें देख सकते हैं स्क्रीन पर।
ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, आपको जो है यही दो फीचर्स मिलेंगे, ड्रॉप्ड और एक इन मार्जिन। ठीक है, इन ऑप्शन का अगर आप यूज कर करना है, इसमें अगर और भी कुछ कस्टमाइज करना है तो ये देख सकते हैं। यहाँ से हम जो है ड्रॉप कैप के हम जो है ऑप्शन पे जाएंगे, ये देखिए ड्रॉप कैप का ऑप्शन, और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे इसे, ये देखिए बाय डिफॉल्ट तीन लाइन को ये कवर कर रहा है। अगर हम इसे बढ़ा देते हैं यहाँ से इस ऑप्शन को, इस फीचर को देख सकते हैं ध्यान से फ्रेंड्स। <clears throat> देखिएगा ये जो ऑप्शन है हमारे यहाँ पे स्क्रीन पे, बाय डिफॉल्ट हमारे जो तीन लाइन को ये ड्रॉप कैप कवर कर रहा है। अगर हम इसे तीन से ज्यादा बढ़ाना चाहें या घटाना चाहें तो यहाँ से हम घटा बढ़ा सकते हैं। डिस्टेंस देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट जीरो दिया, अगर हम डिस्टेंस डिस्टेंस भी चाहे तो यहाँ से घटा या बढ़ा सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे करते हैं। इसी में हमारे ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा डाउन एरो बना हुआ था, ये देखिए यहाँ पे हमारा डाउन एरो बना हुआ है। इसको जब हम क्लिक करेंगे इस तरह से, ये देखिए तो ये हमारा बढ़ जाएगा फाइव लाइन, और यहाँ पर डिस्टेंस देखिए ये इतना, और उसके बाद हम इसे ओके कर देते हैं। ये देखिए अब जब हम ऐसा करेंगे तो हमारा जो टेक्स्ट इफेक्ट है वो कैसे दिखेगा, पहले हम इसे जो है जूम इन कर देते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा जो है ये one two three four five line को ये कवर कर रहा है और इसके बीच में इतनी दूरी की डिस्टेंस इसमें जो है क्रिएट हो चुकी है। ठीक है, तो इस तरह से हम इसकी हेल्प से हम इस तरह की एडिटिंग को दे सकते हैं अपने स्क्रीन पर एज अ इफेक्ट। ठीक है, तो ये था फ्रेंड्स हमारा ड्रॉप कैप चेंज करना है, वापस से आएंगे इस पे और हम इस फॉर्म में हमने चेंज कर दिया, ये देखिए। अब नेक्स्ट फ्रेंड्स हमें करना क्या है, हमारा जो नेक्स्ट यूज है आइए वो देखते हैं। कर्सर हमारा यहाँ पे है फ्रेंड्स। अब मान लीजिए अगर आपको सिग्नेचर लाइन इंसर्ट करानी, इन केस अगर मान लीजिए आपको सिग्नेचर लाइन चाहिए, जैसे मान लीजिए कोई आपका फॉर्म है, कोई आपका डॉक्यूमेंट एरिया है और आप लास्ट में एकदम आप जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं जहां हमारा कर्सर है, इस जगह पर हम अगर चाहते हैं कि एक अच्छा सा हम जहां हमारे कर्सर ब्लिंक कर रहा है, ये देखिए यहाँ पर अगर हम चाहते हैं अपना सिग्नेचर लाइन इंसर्ट कराना, तो सिग्नेचर लाइन इंसर्ट कराने के लिए करना क्या होगा, सिग्नेचर लाइन पे जाएंगे, क्लिक करेंगे इस तरह से, और ये जो ऑप्शन दिख रहा है आप लोग का, ये signature service from the office market place, इसको हम क्या करेंगे, ओके कर देंगे। इसको यहाँ से हमने ओके कर दिया, ये आ गया। जैसे ही हम इसे ओके करेंगे वैसे ही क्या हो जाएगा, सिग्नेचर का सेटअप बॉक्स यहाँ से डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा।
सबसे पहले सजेस्ट साइनर, यानी कि जिसके नाम से साइन लाइन तैयार होना उसका हम नेम दे देंगे। नेक्स्ट वो किस पोस्ट पे बिलोंग करता है उसका टाइटल दे देंगे। अगर ईमेल एड्रेस मेंशन करना चाहे तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहे तो छोड़ देंगे। इसके अलावा यहाँ पे इंस्ट्रक्शन देता है, इंस्ट्रक्शन टू the signer, मतलब जो साइनर होगा उसके लिए इंस्ट्रक्शन क्या है, before signing this document verify that content you are signing is correct. अगर इस चीज को भी अगर आप मेंशन करना चाहते हैं उसमें तो उसको भी आप मेंशन कर सकते हैं। Allow the signer to add comments in the sign dialog box, इसको हम क्या करेंगे, इस ऑप्शन को यहाँ से चेक कर देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से ओके कर देंगे। ठीक है, सो आइए देखते हैं इसको।
यहाँ
यहाँ पे सबसे पहले हम नेम दे देते हैं,
इसके आगे
यहाँ से हमने कुछ भी नेम दे दिया। क्या है ये, ये हमारे क्या कहते हैं मैनेजर हैं, देख सकते हैं। एड्रेस हम ईमेल एड्रेस नहीं देंगे। बाकी यहाँ पे ये जो हमारा कमेंट दिया इसको हम अलाउ कर देंगे और इसको हम ओके कर देंगे। ये देखिए स्क्रीन पर हमारा यहाँ पे सिग्नेचर लाइन इंसर्ट हो चुका है। जो नेम दिया, जो मैनेजर ने दिया, ये पूरा यहाँ पे आ चुका और ये यहाँ पे शो करने लगा। तो इस तरह से हमारा सिग्नेचर लाइन यहाँ पे जो ओपन होता है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। ठीक है, बाकी अगर इसी में आपको कुछ और कस्टमाइजेशन करना हो तो ये देखिए आप फॉर्मेट टूल ओपन हो गया है। फॉर्मेट टूल पे जाएंगे, अगर आप इसे और कस्टमाइज करना चाहें तो यहाँ से टेक्स्ट रैपिंग की मदद से इसे टॉप एंड बॉटम या थ्रू आउट या इसमें एडिट रैप पॉइंट्स, इसमें कुछ भी आप कर सकते हैं। इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट मान लिया हमने इसे कर दिया, इसको उठा के हम ये देखिए यहाँ से हमने इसको उठा के यहाँ रख दिया। उसके बाद अगर हमें इसमें इसकी जो लाइन है इसे हमें अगर पॉइंटेड करनी है, ये देख सकते हैं
जो भी होंगे।
इस तरह का अगर ये इफेक्ट देना है, ये इसकी जो लाइंस हैं ये देखिए आउटलाइन इस तरह से दे सकते हैं। पिक्चर बॉर्डर अगर क्रिएट करना तो कर सकते हैं, नहीं करें क्रिएट करना तो नो आउटलाइन कर देंगे यहाँ से, ठीक। और इस तरह से बाहर कहीं क्लिक कर दें। तो ये था हमारा सिग्नेचर लाइन। अब इसी सिग्नेचर लाइन के बाहर मान लीजिए फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पर, अब इसी सिग्नेचर लाइन के बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने अपना कर्सर उठाकर यहाँ ले, ले आई। अब मुझे करना क्या है कि यहाँ पर डेट एंड टाइम मुझे मेंशन करना है। डेट एंड टाइम अगर आपको मेंशन करना है तो करना क्या होगा, आइए देखते हैं। क्लिक करेंगे इस तरह से और यहाँ से हम चले जाएंगे अपने इंसर्ट मेन्यू पे ये, और यहाँ से हम ऑप्शन चूज कर लेंगे ये डेट एंड टाइम, देख सकते हैं आप तो स्क्रीन पर। इसको हम क्लिक करेंगे, यहाँ से हमको जो भी डेट एंड टाइम चाहिए, मान लीजिए मुझे ये वाला डेट एंड टाइम चाहिए, इसको मैंने यहाँ से चूज किया, उसके बाद ओके कर दिया।
जैसे ही ओके किया तो ये देखिए हमारा जो सिग्नेचर लाइन है उसी के नीचे हमारा डेट एंड टाइम का भी यहाँ पे इंसर्ट हो गया। तो ये फैसिलिटी होती है हमारा डेट एंड टाइम जो है इंसर्ट कराने वाले करने के लिए जो है डेट एंड टाइम ऑप्शन की। आते हैं इसको इसको फिर से हम जूम आउट कर देते हैं। अब नेक्स्ट फीचर हमारा ऑब्जेक्ट मेन्यू। ऑब्जेक्ट मेन्यू का फ्रेंड्स, सॉरी ऑब्जेक्ट ऑप्शन का फ्रेंड्स हमने इससे पहले Word पैड में भी यूज किया था। I just hope कि आप लोगों को याद होगा कि हमने जो है इसके मदद से क्या किया था, किसी भी दूसरे फाइल के यानी कि किसी भी दूसरे एप्लीकेशन के फाइल को हम लोग उस पर वर्क करके और उसके बाद हम लोग अपने टेक्स्ट एरिया में हम उसे ओपन कर सकते हैं। याद होगा फ्रेंड्स, अगर नहीं याद है तो एक बार फिर से हम आपको करके दिखाते हैं। ऑब्जेक्ट मेन्यू, यहाँ से ऑब्जेक्ट, अब ये देखिए हमारा ओपन हो चुका है। यहाँ से हमें मान लीजिए हमें पेंट पे जाना है, हमने यहाँ से पेंट पे क्लिक किया, जहां भी कर्सर होगा वहां पे हमारा पेंट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ से हमने एक सर कुछ भी ड्रॉ कर लिया इस तरह से, ये ये देखिए ये बन गया। और इसके बाद जैसे हम इसको क्लोज करेंगे, ये देखिए हमारे स्क्रीन पर ये पेंट यहाँ से ओपन हो चुका है। फ्रेंड्स अगर ऑब्जेक्ट मेन्यू का आप लोग यूज करते हो तो एक बात का बहुत ज्यादा, ऑब्जेक्ट ऑप्शन का अगर आप लोग यूज करते हो तो बहुत ज्यादा आप लोगों को ख्याल ये ये रखना होगा कि इसमें जो भी हमारे फाइल्स का फॉर्मेट दे रहा है क्या वो हमारे सिस्टम पे मौजूद है, यानी कि हमारा एडोब फोटोशॉप है, कोरल ड्रॉ है, ये सारा कुछ। इस बात का बहुत ज्यादा ध्यान रखना होता है कि फ्रेंड्स हमारे सिस्टम में यानी कि हमारे डेस्कटॉप या लैपटॉप में वो एप्लीकेशन होना चाहिए, तभी जाके हम उसके फीचर को हम लोग यूज कर पाएंगे। ठीक है, तो ये था फ्रेंड्स हमारा ऑब्जेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट आते हैं इक्वेशन। इक्वेशन की मदद से फ्रेंड्स आप लोगों ने मैथ की बुक्स देखा होगा, मैथ्स फिजिक्स के आप लोगों ने बुक देखा होगा, उसमें मैथ्स के हमारे बहुत अच्छे अच्छे इक्वेशंस होते हैं, या अगर आप फिजिक्स यूज करें तो फिजिक्स के बहुत सारे इक्वेशन होते हैं। अगर उस टाइप के इक्वेशन या वो फॉर्मेट अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट एरिया में यूज करना है तो करेंगे क्या, इक्वेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे इस तरह से, जहां भी क्लिक करेंगे ये देखिए वहां पे ये इक्वेशन के लिए ओपन हो जाएगा। और फिर हमें करना क्या है, ये देखिए इक्वेशन पे जैसे क्लिक आपका कर्सर रहेगा वैसे ही आपका डिजाइन का मेन्यू भी ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप जो चाहें वो फॉर्मेट आप यहाँ से ले सकते हैं। ये देखिए डाउन एरो मैं क्लिक करूंगी, ये रहे इसके बने बनाए फॉर्मेट। ये देखिए मैं इसे थोड़ा सा आपको सिलेक्ट कर लेती हूँ, एक मिनट, क्लिक किया, ये यहाँ से मैंने इसको जूम कर दिया, ठीक है, ये देख सकते हैं। इस तरह के अगर आपको फॉर्मूला अपने स्क्रीन पर ओपन करना हो या लाना हो तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, इक्वेशन का यूज करते हैं। इसमें हमारे ए टू जेड सारे इक्वेशंस मिलेंगे जिसको हम लोग बना भी सकते हैं, क्रिएट भी कर सकते हैं, वहां से इंसर्ट भी कर सकते हैं। देखने के लिए आप लोग ध्यान से देखिएगा डिजाइन, और ये देखिए हमारे यहाँ पे सारे दिए हैं, फिजिक्स हो चाहे हमारे मैथ्स हो, मैथमेटिकल से लेकर फिजिकल, सारे के यहाँ पे हमें ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा इक्वेशन का ऑप्शन। अब आते हैं नेक्स्ट इंसर्ट मेन्यू पे सिंबल। सिंबल बड़ा कमाल का है फ्रेंड्स। इसमें सिंबल के बारे में अगर मान लीजिए जैसे आपको कोई भी इसमें सिंबल सिंबल चाहिए, ये देखिए इसके डायलॉग बॉक्स में हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ से जो मर्जी चाहिए वो सिंबल यहाँ से हम उठा के अपने इस टेक्स्ट एरिया पर इंसर्ट करा सकते हैं। आइए देखते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग सिंबल का यूज करते हैं तो ज्यादातर एक बात ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर यह फॉन्ट स्टाइल दिया है, ठीक है। ये जो फॉन्ट स्टाइल अगर ज्यादातर आपको जो सिंबल्स मिलेंगे वेबडिंग वेबडिंग्स या विंडिंग्स में मिलेंगे। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ से जो एकदम आखिरी में ऑप्शन को लेके जाएंगे या फिर वहां टाइप भी कर सकते हैं। अगर आपको स्पेलिंग याद हो तो टाइप कर लीजिए, नहीं याद है तो आप इस तरह से सर्च भी कर सकते हैं। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, सीधा मैं इसको जो है नीचे क्लिक करके ले आती हूँ, या यहाँ पे मैं टाइप ही कर लेते हैं। यहाँ से यहाँ से मैंने टाइप किया वेबडिंग्स, ये, और जैसे ही इसको हम क्या कहते हैं वेबडिंग्स पे हम क्लिक करेंगे, ये देखिए वेबडिंग्स पे क्लिक करते ही हमारे ये सारे के सारे हमारे बहुत ही अच्छे अच्छे यहाँ पर सिंबल्स ओपन हो चुके। अब मुझे इसमें से जो कोई भी सिंबल्स चाहिए, सपोज that मुझे ये जो है यहाँ स्क्रीन सर ये आई इफेक्ट वाला जो है चाहिए, तो इसको लेकर के उसके बाद यहाँ से मैं इसे इंसर्ट कर दूंगी ये और क्लोज, ये देखिए, ठीक है। कहाँ आया इसको भी देखना पड़ेगा कि कर्सर मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया था। तो फ्रेंड्स अगर इनकेस अगर आप लोग कहीं इंसर्ट कर रहे हो तो कोशिश ये करिएगा कि आप लोग इस चीज का पूरा पूरा ध्यान दीजिएगा, अदरवाइज क्या होगा कि आप लोग को पता नहीं चलेगा कि आपने कहाँ पे इंसर्ट किया हुआ है। ये देखिए कर्सर मैं मैंने यहाँ वापस ले आया और यहाँ जाकर सिंबल के ऑप्शन से ये जो आई वाला था इसको ये मैंने इंसर्ट कर कर लिया है। अब आप सोच रहे होगे कि ये आई हमारा बहुत ही छोटा सा है, आप इसे चाहो तो इसे मैक्सिमाइज भी कर सकते हो। करना क्या है, शिफ्ट की मदद से इसे सिलेक्ट कर लीजिए और कंट्रोल शिफ्ट और एंगल ब्रैकेट की मदद से, क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट की मदद से आप इसे बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप किसी भी सिंबल को ओपन करके इसका बहुत ही अच्छा यूज कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स हमारा पूरा का पूरा इंसर्ट मेन्यू सिंबल तक, जो आज के इस वीडियो में कवर हो चुका है। I hope कि आप लोगों को आज के इस वीडियो के जितने भी ऑप्शन मैंने बताया सब आपको लोग बहुत अच्छे से समझ में आया। इनकेस अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप उसे कमेंट के थ्रू आप जो है डिस्कस कर सकते हैं। और इसके आगे जो हम आपको बताएंगे वो है पेज लेआउट, लेकिन पेज लेआउट का ऑप्शन मेन्यू फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तो तब तक के लिए आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.